हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका DMarketing Wall में। मेरा नाम है अभिषेक। दोस्तों आज की वीडियो का हमारा टॉपिक है how to create a photography website in WordPress. दोस्तों आज की वीडियो हम एक फोटोग्राफी वेबसाइट बनाने जा रहे हैं WordPress का यूज करके, और यहाँ पर हम एक बहुत ही स्पेशल थीम और प्लगइन का यूज करेंगे जिससे कि ये काम बहुत ही ज्यादा आसान हो जाएगा। तो दोस्तों इससे पहले वीडियो को स्टार्ट करें, आप जल्दी करें चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस, ताकि जब भी कोई वीडियो अपलोड करें तो नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं।
ओके गाइस, तो अब हम आ गए हमारे लैपटॉप स्क्रीन में और इस वीडियो में हम बनाने जा रहे हैं एक फोटोग्राफी वेबसाइट। तो गाइस प्रोसेस काफी सिंपल है, ध्यान से देखना है। जो थीम और प्लगइन हम इस वीडियो में यूज करने जा रहे हैं उसका यूज करके हम आप बहुत ही जल्दी अपनी एक फोटोग्राफी वेबसाइट जो है वो क्रिएट कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन आप प्रॉपरली मेरे इस वीडियो को फॉलो करो तब आप ये चीज अच्छी तरीके से कर सकते हो। और कुछ चीजें ऐसी है जो आपको इस चीज में ये करते वक्त ध्यान रखना होता है, ठीक है। वो चीज मैं आपको धीरे धीरे आगे बताता रहूंगा, ठीक है। तो सबसे पहले आपको करना यह है कि आपको अपने, अभी मैं अपने वेबसाइट को एक बार चेक करा देता हूं। तो ये मैं एक बार रिफ्रेश कर लेता हूं वेबसाइट को। तो आप देख सकते हो बेसिक थीम जो है, जो प्री इंस्टॉल्ड थीम आती है ट्वेंटी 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 थ्री, वो अभी यहाँ पर इंस्टॉल्ड है। मैं आपको एक बार चेक भी करवा देता हूँ। तो आप देख सकते हो यहाँ पर ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री थीम जो है वो इंस्टॉल्ड है, ठीक है। अब ये जो थीम है इसको हमें चेंज करना है और इसकी जगह हमें एक दूसरी थीम जो है वो इंस्टॉल करना है, ठीक है। तो अगर आपको प्रोसेस पता है तब तो बहुत अच्छी बात है, बाकी मैं इस वीडियो में आपको आगे दिखाता हूँ। तो सबसे पहले आपको ऐड न्यू पे क्लिक करना है, ठीक है। और जो थीम हम यहाँ पर इस वीडियो में यूज करने वाले हैं उस थीम का नाम है रेस्पॉन्सिव। सो गाइस रेस्पॉन्सिव नाम ही है थीम का, ठीक है। तो यहाँ पर ये थीम एक्चुअल में रेस्पॉन्सिव भी है और बहुत ही कमाल की थीम है। और ये थीम आती है साइबर चिम्प्स की तरफ से, जो कि बहुत ही रेप्यूटेड कंपनी है, जो कि बहुत ही कमाल की थीम्स और टेम्पलेट्स बनाती है। तो यहाँ पर कोई डाउट नहीं है। आ, अगर हम बात करें इस थीम को इंस्टॉल करने का, आपको बिल्कुल भी डाउट रखने की जरूरत नहीं है, आप इसको कंप्लीटली ट्रस्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले मैं इस थीम को एक बार इंस्टॉल कर दूंगा और उसके बाद हम इस थीम को एक्टिवेट कर देंगे, ठीक है। तो चलिए, तो इंस्टॉल हो गया है, अब एक्टिवेट करेंगे। तो एक्टिवेट भी हो चुका। तो अब आप देख सकते हो यहाँ पर एक्टिव थीम जो है वो रेस्पॉन्सिव है, ठीक है। तो अब हम अपने इस वेबसाइट को रिफ्रेश करेंगे। सो गाइज अभी आपके सामने जो वेबसाइट है ये चल रही है अभी Responsive Theme में। तो एक बहुत ही अच्छी सी बिल्कुल साफ सुथरी थीम आप आपको देखने को मिल रही है और एक लुक में ऐसा लग रहा है जैसे एक ब्लॉग थीम हमने इंस्टॉल कर दिया है, ठीक है। आप इसका यूज करके ब्लॉग भी क्रिएट कर सकते हैं, लेकिन फिलहाल इस वीडियो में हम क्रिएट करने जा रहे हैं फोटोग्राफी वेबसाइट, ठीक है। तो चलिए उसके लिए हमें करना है, सबसे पहले हम एक प्लगइन को इंस्टॉल करेंगे, क्योंकि Responsive Theme के सभी जो क्वालिटीज है वो तभी बाहर आएगी जब हम एक कंपैटिबल प्लगइन को यहाँ पे इंस्टॉल करने कर लेंगे। तो उसके लिए हमें जाना है यहाँ पे प्लगइन्स में और ऐड न्यू में, और प्लगइन का नाम है responsive starter templates, ठीक है। हम इस plugin को यहाँ पे इंस्टॉल कर लेंगे, ठीक है। इंस्टॉल करने के बाद हम इसको एक्टिवेट कर लेंगे। तो आप देख सकते हो ये जो plugin है ये भी साइबर चिम्प्स की तरफ से ही आता है, ठीक है। अब आप इसकी रेटिंग दे सकते हो, कमाल की रेटिंग है। तो चलिए अब हम इसको एक्टिवेट कर लेते हैं। तो गाइज एक्टिवेट हो, एक्टिव हो चुका है ये plugin. तो अब आप देख सकते हो यहाँ पे लेफ्ट साइड में एक रेस्पॉन्सिव का एक टैब और आ रहा है हमारे डैशबोर्ड में। तो चलिए अब हम एक बार डैशबोर्ड में चले जाते हैं और इसके बाद अभी आप हम अभी हम इसको एक बार रिफ्रेश कर लेंगे, ठीक है। कोई चेंजेस नहीं है क्योंकि चेंजेस नहीं आएगा क्योंकि हमने अभी तक कोई टेम्पलेट जो है उसका यूज नहीं किया है। तो चलिए अब हम जाएंगे यहाँ पे रेस्पॉन्सिव में और यहाँ पर आप देख सकते हो रेस्पॉन्सिव टेम्पलेट्स, ठीक है। अब हमें यहाँ पर काफी सारे टेम्पलेट्स जो है वो देखने को मिलेंगे, उसके अंदर से हमें सेलेक्ट करना है। तो अब हम सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट में आ गए हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हो काफी सारे जो टेम्पलेट्स है वो फ्री है और कुछ के ऊपर आप देख सकते हो प्रो लिखा हुआ है। तो आप इस प्रो टेम्पलेट्स का भी यूज कर सकते हो जो कि बहुत ही कमाल के टेम्पलेट्स है। आप अगर परचेस करना चाहो तो वैल्यू फॉर मनी है, आप परचेस कर सकते हो, ठीक है। लेकिन अगर आप फ्री यूज करना चाहते हो तो फ्री का भी ऑप्शन है। अभी हम जाएंगे ऊपर और यहाँ पर आप देख सकते हो फ्री, तो फ्री सेलेक्ट कर लेंगे। फ्री सेलेक्ट करने के बाद जो टॉप में अभी यहाँ पर जितने भी आपको टेम्पलेट्स देखने को मिलेंगे सारे के सारे फ्री है, ठीक है। तो चलिए अब हम यहाँ पे अपना जो फोटोग्राफी के लिए जो हमें टेम्पलेट चाहिए वो हम यहाँ पे ढूंढ लेते हैं। आप काफी सारे टेम्पलेट्स यहाँ पे, जैसे कि ये एस ई ओ एक्सपर्ट है, ठीक है। ये अगर आप अपना एक पोर्टफोलियो वेबसाइट बनाना चाहते हो तो ये एक अच्छा थीम रह सकता है। और साथ में अगर आप अपना ब्लॉग ब्लॉग क्रिएट करना चाहते हो तब भी ये एक बहुत अच्छा ऑप्शन है। इसके अलावा अगर हम नीचे आ जाते हैं तो यहाँ पर हमें रियल एस्टेट के लिए मिल जाएगा। यहाँ पर हमें कॉर्पोरेट बिजनेस यानी कि बिजनेस वेबसाइट क्रिएट करना है तो उसके लिए एक बहुत ही कमाल का टेम्पलेट हमें यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। इंटीरियर डिजाइन के लिए जिस तरीके की आप, आपका वेबसाइट है आप उसे क्रिएट कर सकते हो, ठीक है। लेकिन कैसे करना है अब मैं आपको बताऊंगा। अब जो चीज मैं बताना चाह रहा हूं उसको ध्यान सुनना। अब ये रहा हमारा टेम्पलेट फोटोग्राफी स्टूडियो, ठीक है। तो हम सबसे पहले क्या करेंगे, इस पर क्लिक करेंगे। हम क्योंकि फोटोग्राफी वेबसाइट बना रहे हैं तो इसलिए हम एक बार इस पर क्लिक कर देंगे। अब यहाँ पर हमारे पास दो ऑप्शन है, इंपोर्ट साइट और इंपोर्ट टेम्पलेट। हम इंपोर्ट साइट पर क्लिक करेंगे, ठीक है। तो चलिए अब ध्यान से सुनना, सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट आप बता रहा हूँ गाइज। कभी भी आप कोई भी टेम्पलेट या फिर कोई डेमो आप इंपोर्ट कर रहे हो या फिर कोई टेम्पलेट आप इंपोर्ट कर रहे हो तो हमेशा ध्यान रखना कि आपका जो वेबसाइट है वो एकदम क्लियर होना चाहिए। फ्रेश WordPress इंस्टॉलेशन अगर उसमें हो तो बहुत अच्छी बात है, ठीक है। लेकिन इस टेम्पलेट में यानी कि इस थीम में हमें एक और एक्स्ट्रा फीचर देखने को मिल रहा है जो कि डिलीट प्रीवियस इंपोर्ट, यानी कि अगर इससे पहले अगर आपने कुछ भी इंपोर्ट किया हुआ है, ठीक है, तो आप उसको कंप्लीटली डिलीट कर सकते हो। ठीक, आपको सिर्फ इसको एज it is छोड़ना है। जैसे कि अभी चेक सेलेक्टेड है, यहाँ पे ये जो चेक बॉक्स है इसको हमें सेलेक्ट करना है और उसके बाद इंपोर्ट साइट पे क्लिक करना है। लेकिन अगर आपका WordPress बिल्कुल फ्रेश है, जैसे कि मैंने आपको चेक कराया था, मेरा जो बिल्कुल फ्रेश फ्रेश इंस्टॉलेशन था, तो उस केस में मुझे अब इसको चेक रखने की जरूरत नहीं है, मैं सिंपली यहाँ पे इंपोर्ट, बाकी सारे जो है वो चेक रखना है और कंपलसरी है, हम इसको हटा नहीं सकते, ठीक है, ये कंपलसरी है। तो अब हम इंपोर्ट साइट पे क्लिक कर देंगे। तो ये चीज याद रखना है, कभी भी लाइफ में अगर आप कोई वेबसाइट बना रहे हो, डेमो इंपोर्ट कर रहे हो या टेम्पलेट्स आप इंपोर्ट कर रहे हो, तो आपको हमेशा एक फ्रेश इंस्टॉलेशन रखना पड़ेगा WordPress का, जो कि कंपलसरी, ताकि आप जो भी इंपोर्ट करोगे उसमें कोई एरर ना आ जाए, ठीक है। तो अब हम इंपोर्ट साइट पे क्लिक कर देंगे। बस ये थी सबसे इंपॉर्टेंट बात, आपको ध्यान रखने वाली बात यही थी और ये आपको हमेशा ध्यान में रखना है। गाइस तो ये इंपोर्ट हो गया है। इसको इंपोर्ट होने में सिर्फ तीस सेकंड का टाइम लगा। अब डिपेंड करता है आपके इंटरनेट की स्पीड और बाकी सब चीजों पे डिपेंड करेगा, तो एक मिनट से डेढ़ मिनट के से ज्यादा यहाँ पर नहीं लेगा, ठीक है। मेरे केस में यहाँ पे थर्टी सेकंड का टाइम लगा है, तो आपके केस में भी थर्टी सेकंड या एक मिनट के अंदर अंदर ये हो जाना चाहिए। अगर उस तब तक नहीं होता तो मान के चलना कि कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ एरर हो गया है, आ, आपके इंटरनेट में कहीं ना कहीं कुछ प्रॉब्लम आई होगी, तो आपको ये दोबारा से करना पड़ सकता है, लेकिन कभी भी ऐसा होता नहीं है, ठीक है। तो चलिए अब हम क्या करेंगे, सबसे पहले लॉन्च साइट पर क्लिक करना है आपको, ठीक है। मेरे केस में मैं यहाँ पे रिफ्रेश कर लूंगा एक बार, तो आप देखोगे कि आपकी जो पूरी साइट होगी वो कंप्लीटली रेडी होके आपके सामने आ गई। तो आप देख सकते हो कंप्लीट साइट आपके सामने, बहुत ही कमाल की लग रही है, बहुत प्यारी वेबसाइट है, ठीक है। यहाँ पर एक सिंपल सी वेबसाइट है, अगर आप देखोगे तो इतना साफ एकदम क्लियर, आपके अंदर सारी चीज जो कुछ आपकी रिक्वायरमेंट है सब कुछ यहाँ पे, पोर्टफोलियो है, सर्विसेज है, ठीक है, बेस्ट शॉट्स है और फोटोग्राफी स्टूडियो, मतलब ये इसका जो बैनर है का, काफी कमाल का लग रहा है। अब डेफिनेटली अब आप अपना बैनर तो चेंज करना चाहेंगे, जो अगर आप यहाँ पे कुछ और लिखना चाहते हो तो आप वो लिखना चाहोगे, ठीक है। तो वो चीज हम कैसे कर सकते हैं वो अब हम आगे देखेंगे, ठीक है। तो उसके लिए आपको क्या करना है, इस पेज को आपको एडिट करना है। इस पेज को एडिट करने के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पर हम जाएंगे, एक बार बैक कर लेंगे, हमारा जो डैशबोर्ड है उसको हमें ओपन करना है। वैसे तो हम यहाँ से डायरेक्ट एडिट विद एलिमेंटर पे भी क्लिक कर सकते हैं, लेकिन हम चाहे तो यहाँ पर आके पेजेस में जाएंगे, पेजेस में जाने के बाद ऑल पेजेस में जाना है और हमारा जो ये होम पेज है इसको एडिट विद एलिमेंटर पे हम क्लिक कर देंगे, ठीक है। तो इसके बाद हम उस पेज के अंदर की भी कोई भी चीज को हम चेंज कर सकते हैं, कोई भी, मतलब आप जो कुछ भी उसमें एडिट करना चाहते हो कर कर सकते हो, क्योंकि हाईली कस्टमाइजेबल थीम है, आप इसको सिंपली कस्टमाइज कर सकते हो, जो कुछ आप चेंज करना चाहते हो आप कर सकते हो। तो जब आपके सामने ये ऑप्शन आएगा आपको रिक्रिएट किट पे क्लिक करना है और उसके बाद यहाँ पर आपको आम, ये रहा रिक्रिएट किट पे आपको क्लिक कर देना है यहाँ पे, तो ये हो गया है। सेव चेंजेस पे क्लिक करना है और इसके बाद आप एक बार यहाँ पे गो बैक करेंगे और हम फिर से यहाँ पे एडिट विद एलिमेंटर क्लिक कर देंगे और इस बार कोई एरर नहीं आएगा और सिंपली आपका जो है एडिट सेक्शन ओपन हो जाएगा।
ओके गाइस, तो ये रहा हमारी साइट और ये रहा एलिमेंटर का हमारा डैशबोर्ड। हम सिंपली हम जो भी चेंजेस करना चाहते हैं हम कर सकते हैं। अब जैसे कि ये फोटोग्राफी स्टूडियो यहाँ पे लिखा हुआ है, आपको सिंपली इस टेक्स्ट पे क्लिक करना है और कुछ भी नहीं करना है, सिर्फ टेक्स्ट पे क्लिक करेंगे और फोटोग्राफी स्टूडियो यहाँ पे लिखा हुआ है। आप यहाँ पे कुछ और रखना चाहते हो, फोटोग्राफी कलेक्शंस, ठीक है, आप जो कुछ भी यहाँ पे लिखना चाहते हो कर सकते हो। आप इसका फॉन्ट साइज को चेंज कर सकते हो, जो कुछ भी आप करना चाहते हो। टेक्स्ट का कलर आप चेंज करते हो, स्टाइल में हम जाएंगे, स्टाइल में जाने के बाद टेक्स्ट का जो कलर व्हाइट है तो अब हम इसको चेंज करना चाहेंगे। अगर किसी अगर हम ये कलर रखना चाहते हैं तो ये रख सकते हैं, जो भी आप जो भी कलर रखना चाहते हो, जैसे मुझे ये वाला कलर काफी सही लग रहा है, हम ये कर सकते हैं। अब ये बटन पे आ गए हम। अब इस बटन में लिखा हुआ आ रहा है रीड मोर अबाउट अस, ठीक है। अब आप इसको चेंज करना चाहते हो तो इसको चेंज कर सकते हो, इस बटन का कलर जो है वो चेंज कर सकते हो। जैसे कि अभी टेक्स्ट में यहाँ पे आ गए, जैसे कि हम यहाँ पे लिख देंगे सबमिट, ठीक है। अब सबमिट लिख सकते हैं आ, या फिर क्लिक टू नो मोर, ठीक है, ये कर सकते हैं हम, ठीक है। अब इस बटन का अगर आप कलर चेंज करना चाहते हो तो कलर चेंज कर सकते हैं, जैसे कि मैं स्टाइल में चला जाऊंगा और यहाँ पर जो इसका फॉन्ट है फॉन्ट चेंज कर सकते हैं हम, ठीक है। काफी सारे ऑप्शन हमें यहाँ पे देखने को मिलता है, जैसे कि अभी टेक्स्ट कलर ब्लैक में है तो टेक्स्ट कलर अगर हम सेलेक्ट करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, ठीक है। टाइपोग्राफी टाइपोग्राफी हम चेंज कर सकते हैं, जैसे कभी जो हमारा आ, ये देखिए ये फॉन्ट इस तरीके से चेंज हो गया है, ठीक है। अब इसका वेट चेंज करना चाहते हैं तो हम इसको कर सकते हैं, ठीक है। थोड़ा सा और बोल्ड कर दिया है, ठीक है। आप इसको जो कुछ भी रखना चाहते हो, जैसा आप रखना चाहते हो आपके पसंद के हिसाब से हम इसको सेट कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए अब हम देख लेते हैं यहाँ पर बॉर्डर टाइप डबल, ठीक है, जो भी हम यहाँ पे रखना चाहते हैं वो हम सेट कर सकते हैं। जैसे कि ये देखिए डॉटेड हमने रख दिया है, डैश रख दिया है, तो डैश बटन यहाँ पे रख सकते हैं। बटन को हम पूरी तरीके से सेट कर सकते हैं, बैकग्राउंड टाइप चेंज कर सकते हैं, कलर चेंज कर सकते हैं, ठीक है। जैसा भी हम रखना चाहते हैं हम उसको सेट कर सकते हैं, ठीक है। अभी ये देखिए ये कुछ ग्रेडियंट सा कलर आ गया है यहाँ पे, तो ये सारी चीजें जो है हम इसको चेंज कर सकते हैं। तो चलिए अब होवर पे भी जो कलर आना चाहिए, तो ये उससे होवर का कलर हम देखेंगे, टेक्स्ट कलर यहाँ पे हम थोड़ा चेंज करेंगे इस टेक्स्ट कलर को, ठीक है। तो होवर करने पे आप देख सकते हो अब वायलेट कलर आ रहा है, ठीक है। तो ये सारी चीजें जो है हम यहाँ पे चेंज कर सकते हैं। आप जो कुछ भी करना चाहते हो आप यहाँ पे आके चेंज कर सकते हो। तो करने के लिए क्या करना है आपको कि आपको सिंपली स्टाइल में आना है, कलर्स को, फॉन्ट को वगैरह चेंज करना है तो आपको स्टाइल में आके चेंज करना है, और टेक्स्ट को चेंज करना है तो आपको कॉन्टेंट में ही रहना है। अब इसमें अगर हम कोई लिंक देना चाहते हैं, जैसे कि इस बटन पे क्लिक करेंगे तो कहीं जाएगा। तो अब मैं चाहता हूं कि अगर मान लो कि इस बटन पे कोई क्लिक करता है तो वो आ जाए सिंपली यूट्यूब पे, या फिर हो सकते तो मेरे चैनल पे आ जाए, ठीक है। जैसे कि हम चेक कर लेंगे, जैसे मैं अपना चैनल यहाँ पे टाइप कर लूंगा DMarketing Wall, ठीक है, अब मेरा ये जो चैनल है इसको मैं ओपन कर लूंगा और यहाँ पर मैं इसे कॉपी कर लेंगे और यहाँ पे लाके इसको पेस्ट कर देंगे। जो लिंक का ऑप्शन हैश हैश का मतलब होता है सेम पेज पे रहता है, और हमने यहाँ पे लिंक लगा दिया है। तो ये सारी चीजें हमने यहाँ पे कर ली है। अब क्या करेंगे कि सिंपली इसको अपडेट पे क्लिक करेंगे। आप कुछ भी चेंजेस करोगे अपने वेबसाइट पे, आपको उसके बाद अपडेट पे क्लिक करना है। जैसे कि अब ये इमेज है, अगर आपको इस इमेज को चेंज करना है, ठीक है, तो हम क्या करेंगे, इस इमेज पे क्लिक कर देंगे। इमेज पे क्लिक करते ही कंटेंट पे आ गया। अब हम क्या करेंगे, चूज इमेज पे क्लिक कर देंगे। अब मीडिया लाइब्रेरी में कोई इमेज है तो ठीक है, नहीं है तो आपको खुद से अपलोड करनी है। अपलोड करने के लिए यहाँ पे क्लिक करके हम अपलोड कर सकते हैं, नहीं तो मीडिया लाइब्रेरी में अगर कोई इमेज पहले से ही है तो हम उसे सेलेक्ट कर सकते हैं। ठीक है, तो फॉर एग्जाम्पल मैं अभी ये वाला इमेज सेलेक्ट कर लूंगा, देखते हैं ये इमेज यहाँ पे काम करती है कि नहीं करती। तो इसकी जो साइज है, इसकी साइज आपको वही रखनी है जो आपके बाय डिफॉल्ट सेट जो इमेज है इसकी साइज रखनी है। Three seventy into six fifty pixel की अगर आपकी कोई इमेज है तो आपको वो लगानी है, और नहीं है तो आपको इस साइज का उस इमेज को बनाना बहुत ही ईजी है। आप पेन टूल का यूज कर सकते हो, फोटोशॉप टूल का यूज कर सकते हो, जो भी आपके पास है आप उसका यूज करके इस साइज में हम अपने इमेजेस को चेंज कर सकते हैं। ठीक है, और उसके बाद इंसर्ट मीडिया पे क्लिक कर देना और आप देख सकते हो यहाँ पर जो इमेज है वो वापस आ जाएगी। तो इस तरीके से आपको जो है अपने इमेजेस को यहाँ पे सेट कर लेना है। और कुछ चेंजेस यहाँ पे कर सकते हो, मैक्स विड्थ चेंज करना चाहते हो, जो कुछ भी आप इसमें छोटा बड़ा कुछ भी करना चाहते हो तो आप ये चीजें कर सकते हो। ठीक है, तो ये सारे ऑप्शंस आपको यहाँ पे मिल जाएंगे स्टाइल में। ठीक है गाइस, तो इस तरीके से आप अपने साइट में हर एक चीज को ऐड कर सकते हो। पोर्टफोलियो की जगह आप कुछ और लिखना चाहते हो तो आप वो लिख सकते हो। ठीक है, सिंपली उस पर क्लिक करना है और वो चीज आपके लिए चेंज हो जाएगी। तो हर एक चीज आप यहाँ पे कस्टमाइज कर सकते हो। ठीक है गाइस, तो इस तरीके से आप अपने साइट को चेंज करो। और उसके अलावा अगर आप मेन्यू में कुछ और चेंजेस करना चाहते हो तो वो भी आप कर सकते हो। ठीक है, आपको सिंपली अपना भी, जैसे मैं अपडेट पे क्लिक कर दूंगा और अपने वेबसाइट को हम फिर से चेक करेंगे। जो भी चेंजेस मैंने किए हैं उसके बाद अपने वेबसाइट को हम फिर से चेक करेंगे तो अपडेट हो गया है। तो अब आ जाएंगे वेबसाइट पे और इसको रिफ्रेश कर लेंगे तो आप देख सकते हो व्हाइट था, अब ये रिफ्रेश होने के बाद हो गया ग्रीन और ये बटन भी चेंज हो चुका है, click click to no more यहाँ पे आ चुका है ऑप्शन। और इमेज को हमने चेंज किया नहीं था, बस मैंने आपको बता दिया कैसे चेंज करते हैं। ठीक है, तो ये हो गया है। अब क्या करना है कि आपको मान लो कि ये जो मेन्यू आइटम्स है, यहाँ पर आप ये जो मेन्यू आइटम्स देख रहे हैं, अगर आपको इसको चेंज करना है तो सिंपली हमें जाना है यहाँ पे अपीयरेंस में और यहाँ पे मेन्यूज में जाएंगे और इसके बाद मैं सिंपली आपको यहाँ पे जो मेन्यू बना हुआ है उसमें थोड़ा सा चेंज करके दिखाऊंगा। अगर आपको कुछ नया ऐड करना है तो आप इसमें ऐड कर सकते हो। ठीक है, आपको एक पेज क्रिएट करना होगा और पेज करके उस पेज को यहाँ पे लेके आना होगा। लेकिन अगर मान लो कि इस ऑर्डर को चेंज करना है, जैसे कि अभी इस वेबसाइट में पोर्टफोलियो बाद में आ रहा और अबाउट पहले आ रहा है, तो मैं चाहता हूँ कि पोर्टफोलियो पहले आ जाए और अबाउट बाद में आ जाए। ठीक है, तो हम क्या करेंगे, सिंपली इसको पकड़ेंगे और ड्रैग करके ऊपर डाल देंगे। ओके, अब इसके बाद सेव मेन्यू पे क्लिक कर देंगे और ये सेव हो जाएगा। सेव होने के बाद हम इस पेज को एक बार रिफ्रेश कर लेंगे तो आप देखोगे, सॉरी ये शायद सेव नहीं हुआ है।
ओके, अब सेव हो चुका है। तो हम इसको एक बार रिफ्रेश कर लेंगे तो पोर्टफोलियो पहले आ गया और अबाउट बाद में चला गया। तो इस तरीके से आप हर एक चीज को है यहाँ पर एडिट कर सकते हो। ठीक है गाइस, तो इस तरीके से आप एक कंप्लीट फोटोग्राफी वेबसाइट बना सकते हो कुछ दस या बीस मिनट के अंदर अंदर। और उसके बाद आप इसके अंदर जो है जितने चाहे एडिटिंग आप कर सकते हो, जो नए पेज आप ऐड करना चाहते हो ऐड कर सकते हो, कुछ हटाना चाहते हो तो हटा सकते हो, इमेजेस चेंज कर सकते हो, टेक्स्ट चेंज कर सकते हो, जो कुछ भी आपको चेंज करना है आप बहुत सिंपली कर सकते हो, जैसे मैंने अभी आपको बताया। ठीक है गाइस, तो उम्मीद है कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। और ये जो भी थीम है, प्लगइन से, इन सब का लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप डायरेक्टली जाके वहां से इसको डाउनलोड कर सकते हो, आप इसको यूज कर सकते हो। ठीक है, और कुछ ज्यादा जानना चाहते हो तो आप उस लिंक पे क्लिक करके वो जान सकते हो। और बाकी वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर कर दे और अपने दोस्तों के साथ आप इसे शेयर भी कर दीजिए। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिए ताकि इसी तरह के वैल्यूएबल वीडियो जब भी मैं अपलोड करूंगा उसका नोटिफिकेशन आपको आगे भी मिलते रहे। तो दोस्तों आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही, देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
तो दोस्तों उम्मीद है वीडियो को पसंद आया होगा। पसंद आया वीडियो को लाइक भी कर दीजिए, शेयर भी करिए। आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिए, क्योंकि इससे मेरे आने वाले हर वीडियो के नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेंगे। तो दोस्तों आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही, देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।